चतिसगर न्यूज अपडेट में स्वागत है दोस्तों तो इस समय की बड़ी खबर सामने आई हैं। विधान सभा में घोशना, मुख्यमंत्री ने कहा अगले खरीफ सीजन से किसानों से प्रती एकर 20 क्विंटल धान खरीदेगी सरकार। मुख्यमंत्री भुपेश बगेल ने गुरुवार को विधान सभा में घोशना की कि अगले खरीद सीजन यानि इस साल नवंबर से होने वाली धान खरीदी में सरकार किसानों से प्रती एकर 20 क्विंटल धान खरीदेगी। इस साल खरीफ में एक एकर पर 15 क्विंटल धान खरीदा गया है। सीएम ने कहा कि अब सरकार चत्तीसगर के किसानों का एक एक दाना धान खरीद लेगी। सीएम के भाशन के बाद विधान सभा के बजट सत्र का एक दिन पहले ही 23 मार्च को समापन हो गया। इस से पहले सीएम ने विनियोग विधेयक पर चर्चा का जबाव देते हुए कहा कि अन्नदाताओं के सशक्तिकरण के लिए सरकार प्रतिबद्ध है। इसलिए अब किसानों से 15 की जगह 20 क्विंटल प्रती एकर धान खरीदा जाएगा। उन्होंने कहा कि किसानों को करज मुक्त करने एवं देश में क्रिशी उपच का सारवाधिक मूले दिये जाने के अच्छे परिणाम राज्य में दिखने लगे है। भेट मुलाकात के दौरान ये बात आई थी कि जिन क्शेत्रों में धान का उत्पादन प्रती क्विंटल 15 एकर से अधिक होता है, वहां 20 क्विंटल खरीदना ही चाहिए। लोगों की भावनाय का ख्याल रखते हुए ही आने वाले खरीफ सीजन में प्रती एकर 20 क्विंटल धान खरीदने का फैसला लिया है। इस निर्वय से किसानों को भरपूर लाब होगा और ज्यादा से ज्यादा किसान खेती के लिए प्रेरित होंगे। इस दोरान सीएम में बीजेपी पर निशाना साधते हुए कहा कि ये लोग तो गरीबों का चावल भी खा गए।